Hello everyone, welcome to English Magic Study IQ. आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और DETERMINERS में FEW और LITTLE का यूजेस जो है वो देख लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले कि आप जो है यदि आपको चैनल अच्छा लगता है तो उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ठीक है, ताकि जो है ये सभी तक जो है वो बच्चों तक पहुँच सके। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं FEW और LITTLE को लेकर। FEW जो है हमारे पास, FEW कह सकते हो आप, FEW कह सकते हो, द FEW कह सकते हो। ठीक है, ये कहाँ यूज़ होगा? जो हमारे पास काउंटेबल नाउन है, काउंटेबल नाउन के साथ जो है हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। सबसे ज़्यादा काउंटेबल नाउन में ही इसका यूज़ जो है हमारे पास होता है। FEW क्या होता है? यानी कि थोड़ा सा, कुछ भी चीज़ है वो जो है बहुत कम है, यानी कि बहुत ज़्यादा कम है, उसके लिए हम लेस यूज़ करते हैं। यानी कि ये बहुत ज़्यादा कम है, थोड़ा उससे थोड़ा सा ज़्यादा है तो हम FEW, FEW यूज़ करते हैं। और सारा जितना भी है लेकिन वो कम है तो उसके लिए जो है हम द FEW जो है वो यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे यदि मान लीजिए कह-, कहा गया कि एक क्लास के अंदर जो है हमारे पास टेन स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं हमारे पास? टेन हैं। यदि आप कहते हो कि थ्री स्टूडेंट्स आए हैं, ठीक है, तो कि-, क्या आएगा? FEW स्टूडेंट्स आएगा। ठीक है, यदि आप कहते हो कि, अ, सिक्स स्टूडेंट्स आए हैं तो क्या हो जाएगा? आ FEW हो जाएगा। ठीक है, यदि टेन के टेन आ गए हैं तब भी कम ही है वो, टेन की कोई ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं है। ठीक है, तो उसके हिसाब से जो है फिर हमारे पास द FEW जो है वो यूज़ होता है। क्लियर है? तो इस तरह से जो है हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। सबसे ज़्यादा काउंटेबल नाउन में जो है हम इसका यूज़ करते हैं। आइए एग्जाम्पल से इसको देख लेते हैं। फर्स्ट है FEW women can keep a secret. कुछ वुमेन जो है वो सीक्रेट रख सकती हैं, कुछ यानी कि बहुत कम। नेगेटिव जो है इसके अंदर जो है नेसेसरी जो है वो दिखाई गई है, यानी कि नेगेटिवनेस दिखाई गई है बहुत कम। और she has a few books, कुछ एक बुक्स हैं उसके पास। या, अ, he needs a few days rest, उसे कुछ दिनों की रेस्ट की आवश्यकता है, यानी कि दो चार, यानी कि उसको जो है दो चार दिनों की जो है रेस्ट की आवश्यकता है। जब थोड़े से ज़्यादा उसको जो है चीज़ चाहिए होती है तब जो हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। या ओनली अ FEW टीचर्स, यानी कि थोड़े से ज़्यादा, बहुत कम नहीं, उससे ज़्यादा, were present in the meeting. ठीक है, ना तो पूरे थे, पहले से ही कम थे, लेकिन जो है जितने थे उनमें से भी जो है अ FEW जो है वो प्रेजेंट थे। क्लियर है? इसके बाद जो है जैसे he read the few books that he had, जितनी भी थी, मान लीजिए उसके पास फाइव बुक्स थी, फाइव की फाइव उसने रीड आउट कर ली, तो द FEW बुक्स यानी कि फाइव को ज़्यादा थोड़ी है, जितनी थी सारी पढ़ ली, लेकिन फिर भी कम की कम ही हैं, तो उसके लिए द FEW जो हम यूज़ करते हैं। क्लियर है? He made the few remarks, उसने जो है रिमार्क्स करे, जितने जो है वो कर सकता उसने किया। ठीक है, लेकिन फिर भी जो है वो कम रहा। ठीक है, उसके लिए हम FEW का यूज़ जो है वो करते हैं। क्लियर है? LITTLE देखते हैं।
लिटिल में जो है हम क्वांटिटी में जो है इसको लेते हैं, ठीक है। जो हमारे पास क्वालिटी होती है, जो हमारे पास अनकाउंटेबल, हम यदि कहें अनकाउंटेबल जो नाउन हैं, अनकाउंटेबल जो नाउन होता है जिनको हम गिन नहीं सकते हैं, उसमें हम गिन सकते थे, ठीक है ना। FEW के अंदर जिन चीज़ों को हम गिन सकते हैं, जैसे पेन है, पेंसिल है, बुक है, ठीक है, पीपल है, इन चीज़ों को हम काउंट कर सकते हैं, काउंटेबल, तो उनके साथ हमने FEW का यूज़ किया, चाहे वो FEW है, चाहे आ FEW है, चाहे the FEW है। लेकिन जब हम काउंट चीज़ों को काउंट नहीं कर सकते, जैसे शुगर है, वाटर है, इनको हम काउंट नहीं कर सकते, इनको हम क्वांटिटी में हमें मिलेंगी, ये चीज़ें जो हमें एक पर्टिकुलर जो है एक क्वांटिटी में हमें मिलेंगी, तब जो है हम इनके साथ लिटिल का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। जैसे he has a little water, इस तरह से जो है हम इनका यूज़ जो है वो करते हैं। चलिए एग्जांपल्स देखते हैं। फर्स्ट इसमें he is a fool, same बात है जो मैंने आपको पीछे बताई है, उसके अंदर लिटिल, अ लिटिल और the little, ये बहुत कम है, लिटिल बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव के अंदर बहुत ही कम, अ लिटिल उससे थोड़ा ज़्यादा, और the little जितना है लेकिन फिर भी जो है वो सफिशियंट नहीं है, उसके लिए जो हम यूज़ करते हैं the little का। तो पहला था he is a fool and has a little sense, कहता कि मूर्ख है इसलिए लिटिल सेंस बहुत कम, ना के बराबर जो है उसके अंदर सेंसेस हैं, ठीक है, अकल है। देखते हैं आगे, there is a little hope, there is little hope of his recovery because he is so serious. उसकी जो हालत है बहुत ज़्यादा गंभीर है, उसके बचने की उम्मीद बहुत कम है, तो वहाँ पर लिटिल होप, ठीक है, वहाँ पर हमारे पास जब सो सीरियस है, जब यहाँ पर थोड़ी रिकवरी फास्ट होती तब हमारे पास अ लिटिल आ जाता। क्लियर है। A little knowledge is a dangerous thing, ठीक है, यानी कि थोड़ी सी ज़्यादा नॉलेज होना, ठीक है, हालांकि पूरी फुल नहीं है लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा अक्लमंदी, कहते हैं कि a little knowledge is a dangerous thing, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, तो अ लिटिल थोड़ी सी ज़्यादा के लिए, ठीक है। I want a little sugar for tea, a little यानी कि शुगर में जो है, शुगर जो है वो आप उसमें ऐड कर रहे हैं। क्लियर है। He reads the little stories that he had, ठीक है, उसने स्टोरीज को पढ़ा, little stories that he had, जितनी भी उसके पास स्टोरीज जो थी उनको उसने रीड आउट जो है वो किया। क्लियर है। चलिए आगे देख लेते हैं। तो ये था हमारा लिटिल और FEW, ठीक है। फिर भी कोई क्वेरी आपकी रहती है FEW और लिटिल को लेके, किसी भी तरह की कोई डाउट रहती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, मैं आपको जो है उसके जो है कमेंट का आंसर जरूर दूंगा। क्लियर है। तो लास्ट टाइम जो है क्वेश्चन पुट किया था, the bus stand is at dash distance from the village, तो सम डिस्टेंस जो है इसमें आना था, ठीक है। कुछ एक बच्चों ने आंसर किया है, अच्छा किया है, ठीक है। आज का क्वेश्चन देख लेते हैं।
Money is a better than nothing, ठीक है, money is better than nothing. तो इसको जल्दी से जो है वो कमेंट कीजिए, ठीक है, जो भी आपको राइट आंसर लगता है। तो ये था आज का सेशन, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आपका गलत हो जाएगा। कई बच्चे इसलिए कमेंट नहीं करते कि रॉन्ग हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नहीं, गलत एक बार होगा, मिस्टेक जो है आपकी एक बार होगी, बार बार तो नहीं होगी ना, दोबारा जो है वो कभी गलत आपका नहीं होगा। तो इसलिए जो है आप इसको ज़रूर जो है वो आंसर करें, ठीक है। तो ये था आज का सेशन हमारा। Thank you, thank you very much.